शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर एट, ये आपकी हिंदी की worksheet है और इसमें आप अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम, ये सब चीज़ें आप लोग लिख लेंगे। देखिए साथ ही इसमें ना अगर हम नीचे देखें तो यहाँ देखिए ये आपकी मैथ्स की worksheet भी आई है, ठीक है, इसी के साथ जॉइंट होके। तो मैं दोनों बना रही हूँ, आप लोग ले लेंगे। अगर कोई परेशानी होती है तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं तो पढ़ना। यहाँ लिखा है, पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, worksheet नंबर, डेट, अपने क्लास टीचर का नाम, अपना नाम, हिंद, अपनी क्लास और अपना सब्जेक्ट। आज हिंदी है तो हिंदी आप लोग लिख लेंगे और इसको जिस सब्जेक्ट की है उसी की कॉपी में आप लोग करेंगे। चलिए क्या लिखा बच्चों, पिछले कार्यकर्ताओं में हमने जाना कि बचपन पाठ की लेखिका कृष्णा सोबो सोबती जी अपने पहनावे, अपने खान पान की आदत और अपने बचपन के शौक़ को बताया है। अब आगे यानी उन्होंने अपने खाने पीने, रहने सहने और कुछ आदतें जो उनको बहुत अच्छी लगती थी उन सब चीज़ों के बारे में उन्होंने बताया है। आज हम क्या पढ़ेंगे? सर्वल कैंडल्स पॉइंट के ठीक सामने उन दिनों एक दुकान हुआ करती थी जिसके शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। ठीक है, यानी एक शोरूम था जिसके सामने शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। इसकी पटरियाँ, उस पर खड़ी छोटी छोटे डिब्बों वाली ट्रेन, यानी अब वहाँ पे उस क्या दिखता था, पटरियाँ दिखती थी और उस पर खड़ी छोटे छोटे डिब्बों वाली ट्रेन दिखती थी। एक और लाल टीन की छत वाला छत वाला स्टेशन और सामने सिग्नल देते खंबा, यानी कि अब जो आपने देखा होगा ट्रेन की पटरी के आगे खंबे लगे हुए होते हैं जो उसे सिग्नल देते हैं कि आपको आना है या नहीं आना है। ठीक है, थोड़ी थोड़ी दूर पर बनी सुरंगें। और इसके अलावा क्या होता है, जब आप शिमला वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा मतलब सुरंगों टाइप की होती है, टनल वाली होती है, अंडरग्राउंड जिसे हम कहते हैं ना। पिछली पिछली सर्दियों में तेज़ रफ्तार वाली गाड़ी वही थी। कभी कभी हवाई जहाज़ भी देखने को मिलते। दिल्ली में जब भी उनकी आवाज़ आती है, यानी हवाई जहाज़ जब ऊपर से निकल के आता है तो उसमें आवाज़ आती है, तो बच्चे उन्हें देखने बाहर दौड़ते। और आज भी ऐसा करते हैं बच्चे कि दौड़ते हैं, हवाई जहाज़ की आवाज़ आती है तो वो दौड़ते हुए जाते हैं कि शायद हवाई जहाज़ हमें दिख जाए। दिखता एक भारी भरकम पक्षी उड़ता जा रहा है। अब क्या दिखता था, जैसे एक बहुत भारी भरकम पंछी जो है वो उड़ता हुआ जा रहा है पंख फैलाकर। ये देखो, और वह गायब, जैसे ही देखा वैसे ही वो गायब। उसकी स्पीड इतनी तेज़ लगती है, यानी कि ऐसा लगता है कितनी स्पीड में चल रहा है, एक सेकंड हुए नहीं देखे हुए, एक सेकंड में गायब हो गया। हाँ, गाड़ी के मॉडल गाड़ी की मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐसी दुकान थी जो मुझे कभी नहीं भूलती। यानी वहाँ पे जो गाड़ी के मॉडल की दुकान थी उसके साथ साथ एक दुकान और थी जो उसे कभी नहीं भूलती थी। क्यों? क्योंकि ये वह दुकान थी जहाँ मेरा पहला चश्मा बना था। वहाँ आँखों के डॉक्टर अंग्रेज़ थे। ठीक है, वहाँ पे कोई आँखों के डॉक्टर थे जो कि अंग्रेज़ थे, वहीं उन्होंने उसे चश्मा दिया था।
शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा, यानी जब उनके इब्तिदा में, यानी शुरू शुरू में जब उनके चश्मा लगा तो वो उन्हें बहुत ज़्यादा अटपटा लगा, अजीब सा लगा। छोटे बड़े मेरे चेहरे की ओर देखते और कहते, आँखों में कुछ तकलीफ़ है? भाई ज़ाहिर सी बात है, जब भी कोई इंसान चश्मा लगाएगा तो इसका मतलब यही हुआ ना कि उसकी आँखों में कोई प्रॉब्लम है, इसीलिए तो वो चश्मा लगा रहा है। ठीक है, उस उम्र में ऐनक, यानी इस उम्र में ऐनक, इतनी कम उम्र में या जो भी उनकी उम्र रही हो, क्योंकि पुराने ज़माने में ये माना जाता था कि मतलब बूढ़े हो जाते थे लोग वो बिना चश्मे। मेरी दादी, जो मेरी दादी माँ है, वो इतनी बूढ़ी हो गई हैं, मान लीजिए एटी ईयर्स की हैं लगभग, लेकिन वो आज भी बिना चश्मे के पढ़ती हैं, है ना। क्या है, क्योंकि उनको सब फ्रेश फ्रेश मिला था। और आज मेरी एज कितनी है, कुछ भी नहीं है उनकी आगे, और मेरे चश्मा लगा हुआ है ना। और मेरे जो छोटे वाले भाई हैं वो तो बिल्कुल ही छोटा सा है और उसके भी चश्मा लगा है, वो तो अभी सात दो साल का ही है सिर्फ, है ना। तो क्या है, क्योंकि हमें वो शुद्ध चीज़ें नहीं मिल रही। तो पुराने ज़माने में ये माना जाता था कि जिसकी आंखों में ज़्यादा प्रॉब्लम होगी उसके ही चश्मा लगेगा। अब क्या बोलते हैं, अब सबकी आदत तो होती है अपनी अपनी राय देने की, तो क्या बोलते हैं, दूध पिया करो, है ना, दूध पिया करो या फल खाया करो या हरी सब्जियां खाया करो, ये राय तो मिलती है। वही बताते हैं डॉक्टर साहब का कहना है, दोहराते। अब ये क्या करती है, अपने डॉक्टर साहब का कहना दोहरा देती है, क्या कि कुछ दिन पहनो तो ऐनक उतर जाएगी, यानी कुछ दिनों तक पहनो उसके बाद ऐनक जो है यानी चश्मा जो है वो आपका उतर जाएगा। ठीक, चलिए अब पहला प्रश्न क्या लिखा है, लेखिका के बचपन में हवाई जहाज़ और शोरूम में शिमला का <clears throat> शिमला कालका ट्रेन का मॉडल आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें थीं, यानी ये दो चीज़ें वहाँ पे आधुनिक जनक थी। क्या क्या आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें तुम्हें आकर्षित करती हैं, उनके नाम लिखो। अब आज के ज़माने में कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आधुनिक है और जो मतलब आपको आकर्षित करती हैं, अब आपको उनका नाम लिखना है। चलिए इसका आंसर हम लोग देखते हैं। आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि आज मेट्रो, बुलेट ट्रेन ऐसी आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें हैं जो हमको आकर्षित करती हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, लेखिका को चश्मा क्यों लगाना पड़ा? चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, लेखिका को अंग्रेजी डॉक्टर के कहने पर चश्मा लगाना पड़ा। जाहिर सी बात है कि उसकी आंखें ख़राब होंगी इसीलिए उन्हें चश्मा दिया होगा, या आंखों में कोई प्रॉब्लम होगी, ठीक है ना। तो आप ये आंसर यहाँ से यहाँ तक लिख लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, अपने परिवार में किसी बड़े सदस्य जैसे माता पिता या दादी दादा जो भी हैं उनसे पता करिए कि वो बचपन में क्या करते थे, ठीक है, क्या क्या चीज़ें करते थे, उनको कैसे कैसे रोचक घटनाएं, उन्हीं में से कोई एक घटना आपको अपनी कॉपी पे लिखनी है कि वो लोग क्या करते थे अपने बचपन में। चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं।
इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि वो अपने बचपन में दोस्तों के साथ खेलते और पढ़ाई के साथ साथ कुछ पक्षी भी पालते थे, जिससे उनका समय कट जाता था, क्योंकि उस समय में जो है टीवी, मोबाइल नहीं होते थे। ठीक है, अब ये मैंने अपने हाथ से आपको लिख के बता दिया है। अगर आपको कुछ राइटिंग में प्रॉब्लम लगे तो आप लोग देख लीजिएगा या मुझे कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं। आपका प्रश्न नंबर चार है, पाठ में आए अंग्रेजी भाषा के शब्दों को ढूंढकर उससे एक एक वाक्य भी बनाइए। ठीक है, यानी अब जो ऊपर पाठ में इंग्लिश वाले वर्ड्स आए हैं उनको लिखना है और उनसे रिलेटेड एक हिंदी में वाक्य भी बनाना है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। देखिए आप इसका आंसर यहाँ लिखेंगे कि देखिए शोरूम है तो शोरूम का हमने क्या सेंटेंस बना दिया, शोरूम बहुत बड़ा था। ट्रेन, मेट्रो ट्रेन बहुत तेज़ चलती है। स्पीड, गाड़ी बहुत स्पीड से चलती है। तो इस तरह से आप और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं जिन्हें आप ढूंढ के लिख सकते हैं। फिलहाल मैंने ये तीन लिखे हैं, आप ये तीन भी लिख लेंगे। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। प्रश्न नंबर पाँच है, क्रियाओं से भी भाववाचक संज्ञा बनती है। ठीक है, यानी जो क्रियाएं होती हैं उनसे भी भाववाचक संज्ञा बन जाती है। जैसे मारना क्रिया है, मारना से क्या बना मर। काटना क्रिया है, काटना से क्या बना कट। हारना, हारना से हर। ठीक है, हार। सीखना से सीख, पलटना से पलट, हड़पना से हड़प। हम्म, इस तरह से भाववाचक संज्ञा बनती है। तुम भी कुछ स्मरण से कुछ क्रियाओं को छांट कर लिखो और भाववाचक संज्ञाओं में बनाओ। ठीक है, अब आपको अपने आप से कुछ संज्ञा लिखनी है जिनको आप भाववाचक संज्ञा में कन्वर्ट कर देंगे। अब इसका आंसर देखते हैं और उसके बाद हम लोग worksheet देखेंगे मैथ्स की। देखिए अब आप इसका आंसर लिखेंगे कि सोना से क्या हो जाएगा सो, हंसना से क्या हो जाएगा हंस, पीना से क्या हो जाएगा पी, भागना से क्या हो जाएगा भाग, जीतना से क्या हो जाएगा जीत। इसी तरह से और बहुत सारे हैं, रोना से क्या हो जाएगा रो, है ना। तो इस तरह से आप ये सारे जो भी आपके दिमाग में आते हैं, क्योंकि उन्होंने कहा है अपने आप से लिखना है, तो ये आप अपने आप से लिख लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। अब यहाँ पे जो मैथ्स की worksheet है इसे पढ़ लेते हैं। पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डालना, worksheet नंबर, क्लास, अपना सब्जेक्ट, अपना नाम और अपने क्लास टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। अब क्या लिखा है, अपनी संख्याओं की जानकारी। आज हम फिर नंबर्स के बारे में जानेंगे और आज हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे भाग की अवधारणा। हमने जोड़, घटा, बहा, गुणा सबकी पढ़ ली। आज हम किसकी पढ़ेंगे, भाग के बारे में पढ़ेंगे। बार बार घटाना, भाग का मतलब क्या होता है, बार बार घटाना। सोनू के पास सोलह गेंदें हैं, उसने इन गेंदों को आठ दोस्तों के बीच में समान रूप से बांटा है। ठीक है, अब उसे बांटना है तो प्रत्येक बच्चे को कितनी गेंदें मिल सकती है, तो वो क्या करेगा, सोलह को आठ से माइनस कर देगा, आठ बचेगा, फिर आठ को आठ से कर देगा तो फिर जीरो बचेगा। तो यानी इसलिए हम ये कह सकते हैं कि हर बच्चे के हिस्से में दो दो गेंदें आई।
अब यहाँ लिखा है भाग क्या है, भाग होता क्या है? तो बार बार घटाना, भाग भाग करना, समान वितरण या समान समूह में बनाना, ये सब भाग करना है, लेकिन इसका जो असली मतलब है वो है भाग करना। ठीक है, अब यह लिखा है भाग के बारे में कुछ रोचक तथ्य, यानी कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको बताएंगे भाग के बारे में। तो पहला है, किसी भी संख्या को शून्य से भाग करना असंभव है, यानी कोई भी संख्या ज़ीरो से डिवाइड नहीं होगी। नंबर टू, भाग गुणा गुणन का एक अविक्रम है, यानी कि उसको हम गुणा कर सकते हैं, ठीक है, उल्टा क्रम है ये उसका। अगला लिखा है, किसी भी संख्या को उसी संख्या से भाग करने पर भागफल हमेशा एक होता है, यानी उदाहरण के तौर पे अगर आप पाँच को पाँच से डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर एक आने वाला है। जैसे अब अगर आप मान लीजिए दो को दो से भाग करते हैं तो दो एक कम दो, तो कितना आंसर आया आपका एक। ठीक है, तो जिस नंबर को हम उसी नंबर से अगर करते हैं तो हमारा आंसर हमेशा एक ही आएगा। अगर हम किसी भी संख्या को एक से भाग करते हैं तो भागफल में हमेशा वही संख्या प्राप्त होगी। जैसे दो डिवाइड बाई टू, यानी दो भाग दो से करेंगे, दो को भाग एक से करेंगे तो आंसर कितना आएगा, दो आएगा। ठीक है, अब यहाँ लिखा है आओ करें। अब मिलके हमें करना है क्या, देखिए पहले यहाँ इन्होंने दिया है वन फोर ज़ीरो वन को पैंतालीस से भाग दीजिए। तो अब देखिए ये उन्होंने भाग करके सिखाया कैसे, देखिए पहले हमें ये तिरसठ है, हमें ढूंढना है या तो पैंतालीस तिरसठ आए या तिरसठ से कम आए, तो पैंतालीस एक कम पैंतालीस। ठीक है, अब इसे माइनस करा तो अट्ठारह बचा, अब अट्ठारह जाता नहीं तो फिर हमने ज़ीरो ले लिया, एक सौ अस्सी हो गया। अब हमने पैंतालीस का टेबल चार बार पढ़ा, हमारा एक सौ अस्सी आ गया और ये पूरा कट गया। ठीक है, जैसे ही कटा हमने ऊपर से चार उतारा, अब चार तो पैंतालीस से जाएगा नहीं तो फिर हमने उसी के साथ आठ भी उतार लिया। जब हम एक ही बार में दो डिजिट उतारते हैं तो ऊपर ज़ीरो लगाते हैं। ठीक है, अब पैंतालीस जो है अड़तालीस, अड़तालीस जो है वो एक ही बार में पैंतालीस के बार में जाएगा तो हमारा तीन जो बचेगा वो क्या बच जाएगा, रिमाइंडर बच जाएगा। अब इसी तरह से देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया है, राहुल के पास बारह फूल है, उसे तीन फूलों का गुच्छा बनाना है। ठीक है, यानी उसके पास टोटल बारह फूल है और उसे तीन तीन फूलों का गुच्छा बनाना है। ठीक, अब ये बताइए कि उसे कितने गुच्छे बनाने पड़ेंगे, तो एक दो तीन चार। अब हम इसको कैसे कर सकते हैं, देखिए बारह को रखो अंदर, तीन को रखो बाहर, तीन चौक बारह। ठीक है, कट गया ये बिल्कुल, ज़ीरो बचा, तो हमारा आंसर कितना आया चार, यानी अब हमें कितने बना सकते हैं, हम चार बना सकते हैं, सिंपल। चलिए अब आपका यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, प्रश्न ज्ञात कीजिए। 125 को 5 से भाग कीजिए, फिर 105 को 1 से, फिर चौंसठ को चौंसठ से, फिर 19,440 को 60 से। तो चलिए इसके लगातार आंसर देख लेते हैं हम लोग। देखिए अब 125 को हम क्या करेंगे, 5 से डिवाइड करेंगे। कैसे कि देखिए पहले फाइव टू ज़ा टेन कर लेंगे, टू पर लिख दिया, टेन नीचे माइनस करा, टू बचा, फिर हमने ये फाइव उतारा, ये हो गया ट्वेंटी फाइव, फिर हमने लिखा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और हमारा आंसर क्या आया, ज़ीरो। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे। नेक्स्ट आपका था वन हंड्रेड फाइव, तो देखिए वन हंड्रेड फाइव को हम कैसे करेंगे, कि ये देखिए, ये आपका वन से होगा तो वन हंड्रेड फाइव को अंदर रखेंगे, वन के टेबल में वन वन बार में आएगा, कट जाएगा, ज़ीरो उतारेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो बार में आएगा, वो भी कट जाएगा, और फाइव फाइव बार में आएगा तो ये भी कट जाएगा। देन अभी आपने इंटरेस्टिंग फैक्ट में ये वाली बात पढ़ी है कि अगर हम किसी नंबर को वन से डिवाइड करते हैं तो वही नंबर हमारा आंसर बनता है, ठीक है। तो आप इसका ऐसे लिख लेंगे। अब आपका थर्ड क्वेश्चन था, देखिए थर्ड में लिखा है कि 64 को 64 से ही करना है, तो आपने पढ़ा था कि अगर किसी नंबर को उसी नंबर से करते हैं देन आंसर इज़ वन, है ना। तो हमने पढ़ा था कि आंसर एक आता है, तो देखिए इसको भी हमने कर लिया, सिक्सटी फोर वन ज़ा सिक्सटी फोर, तो ज़ीरो आ गया जब हमने इसे माइनस करा। अब आपका लास्ट क्वेश्चन जो था वो ये था कि nineteen thousand four hundred forty को हमें सिक्सटी से करना था। तो अब देखिए यहाँ पे सिक्सटी के नाइनटीन तो जा नहीं सकता, तो हम तीन लाइंस को एक साथ लेंगे तो ये आ जाएगा वन एट्टी थ्री बार में, ठीक है। अब फोर का फोर और वन में से यहाँ गया तो यहाँ बचेगा फोर्टीन और ये वन में से वन गया, ये हो जाएगा ज़ीरो। अब ये ऊपर का आप फोर उतारेंगे, ये हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। अब टू बार में वन हंड्रेड ट्वेंटी आएगा, जिसको आप माइनस करेंगे तो फोर में से ज़ीरो गया बचा फोर, फोर में से टू गया बचा टू और वन में से वन गया बचा ज़ीरो। अब आप ऊपर से फिर से ज़ीरो उतार लेंगे, क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फोर सिक्सटी से छोटा होता है। जब आप ये वाला ज़ीरो दोबारा से उतारेंगे तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी, ओ, टू हंड्रेड फोर्टी। तो टू हंड्रेड फोर्टी कितनी बार में आता है? फोर बार में आता है टू हंड्रेड फोर्टी। तो इस तरह से हम इसे कट कर देंगे तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? थ्री फोर टू, ठीक है। तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा, तो आप लोग इसे कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम। यहाँ पे आपका अगला दिया हुआ है कि 5910 को चार से भाग कीजिए, यानी अगर हम इसको चार से भाग करेंगे तो हमारा क्या आंसर आएगा। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ हमने क्या लिखा, 5910, इसको हमें किससे करना है? फोर से। तो अब आप देखिए फोर के टेबल में फाइव नहीं आता, लेकिन फाइव से कम क्या आता है? फोर। तो वन बार में आपने फोर लिखा, यहाँ पे काटा, माइनस किया जब हमने तो बचा वन, ठीक है। अब यहाँ से हमने नाइन उतारा तो ये हो गया नाइनटीन। फोर फोर से कितना होता है? सिक्सटीन। जब हमने सिक्स नाइनटीन में से सिक्सटीन को माइनस करा तो थ्री बचा, फिर हमने ऊपर से वन उतार लिया तो ये थर्टी वन हो गया। सेवन बार में कितना आया? ट्वेंटी एट, ठीक है। जब आपका ट्वेंटी एट आ गया सेवन बार में, तो अब आपने क्या करा, इसको थर्टी वन से माइनस करा, जब माइनस करा तो आंसर बचा थ्री। फिर आपने ये ऊपर वाला ज़ीरो उतारा तो यहाँ क्या बचा आपका, फिर आपने सेवन बार टेबल पढ़ा तो आया ट्वेंटी एट, फिर आपका आंसर बचा टू। तो अब आपका टू जो है ये रिमाइंडर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रिमाइंडर। लेकिन अगर हम यहाँ पॉइंट लगा लेते हैं, ये देखिए यहाँ हमने पॉइंट लगाया, पॉइंट लगाने से ये एक ज़ीरो उतर जाएगा। जब ये ज़ीरो उतरेगा तो हम फोर फाइव ज़ा पढ़ लेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा, तो ये हमारा आंसर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा? One four seven seven point five, ठीक। तो आप इस तरह से इसका आंसर लिख लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम लोग।
यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन लिखा है कि एक माली ने अपने बगीचे में पौधे लगाने के लिए 930 आम के पौधे खरीदे। अब उन्होंने सात पंक्तियों में बराबर पौधे लगाए। तो ये बताइए कि प्रत्येक उसमें पंक्ति में कितनी आ, कितने पौधे लगाए गए हैं, ठीक है, और बचे हुए पौधे कितने, यानी कितने पौधे बचे और कितने पौधे एक एक पंक्ति में लगाए गए। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। देखिए 930 को आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो देखिए नाइन तो आता नहीं है तो वन बार में सेवन आ जाएगा, ऊपर वन लिख दिया, यहाँ सेवन लिख दिया, नाइन में से सेवन को माइनस करा बचा टू, ठीक है। उसके बाद अब ये थ्री ऊपर से नीचे उतारा, ये हो गया ट्वेंटी थ्री। अब ट्वेंटी थ्री तो आता नहीं है, थ्री बार में ट्वेंटी वन आता है, तो अब ट्वेंटी थ्री में से ट्वेंटी वन गए, बचा कितना टू, ऊपर वाला ज़ीरो उतारा, ये हो गया ट्वेंटी। तो सेवन के टेबल में टू बार में फोर्टीन आता है, तो यहाँ आंसर क्या बचा सिक्स, ठीक है। तो यानी कि अब हम ये कह सकते हैं सात रो वो बनाएगा तो एक रो में कितने लगेंगे, वन थर्टी टू प्लांट्स लगेंगे एक रो में, ठीक है। अगर वो सात रो बना रहा है तो एक रो में कितने लगेंगे, वन थर्टी टू प्लांट्स लगेंगे और सिक्स प्लांट्स उसके रिमेन यानी बच जाएंगे। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि देखिए अधिकतम पौधों की संख्या 132 है और बचे हुए पौधों की संख्या 6 है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग लिख लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को हम लोग ये ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.